हेलो दोस्तों, मैं हूं ऋषिकेश और आप देख रहे हैं sports Kop. और आज इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूं India और Aghanistan के बीच खेली जा रही टी ट्वेंटी सीरीज के दूसरे टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मुकाबले की, जो कि खेला जाएगा इंदौर के होलकर क्रिकेट स्टेडियम के अंदर चौदह जनवरी को शाम के सात बजे से। और इस मुकाबले का लाइव टेलीकास्ट होने वाला है जियो सिनेमा के ऊपर। अगर मैं आपसे बात करता हूं पिच रिपोर्ट के बारे में, तो इंदौर का जो मैदान है वो बल्लेबाजी करने के लिए बहुत ही कमाल का होता है। बाउंड्रीज बहुत ज्यादा छोटी है इस मैदान की, तो उम्मीद करता हूं अच्छे खासे रन बनने वाले हैं इस मुकाबले के अंदर। सबसे पहले मैं आपसे बात करता हूं टीम India के बारे में, जिन्होंने पहला मुकाबला तो काफी आसानी से जीत लिया और इस मुकाबले के अंदर वो सीरीज को जीतने की पूरी पूरी कोशिश करना चाहेंगे। शिवम दुबे एक बहुत ही बड़े पॉजिटिव निकल के आए टीम India के लिए। पिछले मुकाबले में नंबर चार पे बल्लेबाजी करने आए, हाफ सेंचुरी भी मारी और बड़ी बात ये रही ना, उन्होंने गेंदबाजी के अंदर भी विकेट निकाले। तो ये शिवम दुबे के लिए बहुत ही बड़ी बात है कि वो बल्लेबाजी भी अच्छी कर रहे हैं और गेंदबाजी भी कर रहे हैं। उसके अलावा रिंकू सिंह ने फिर एक बार बता दिया कि नंबर छह पे बल्लेबाजी करते हुए वो India के बेस्ट प्लेयर हैं, उनकी फिनिशिंग स्किल्स काफी कमाल की है, फिर एक बार वो कंटिन्यू करना चाहेंगे। और जितेश शर्मा की बल्लेबाजी भी काफी कमाल की थी। मुझे लग रहा है टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के अंदर ना वही हमारे विकेट कीपर होने वाले हैं। पर इस बार टॉप ऑर्डर के अंदर जरूर से बदलाव होंगे। यशस्वी जायसवाल पिछला मुकाबला खेल नहीं पाए थे, अगर वो इस मुकाबले के लिए फिट होंगे तो जरूर से वो शुभमन गिल को रिप्लेस करेंगे इस मुकाबले में। और विराट कोहली ने पहला वनडे मुकाबला मिस किया था, तो इस मुकाबले के अंदर विराट कोहली भी आएंगे, तो उनके आने से भी जो टीम की बल्लेबाजी है ना वो स्ट्रॉन्ग ही होने वाली है। बात करता हूं गेंदबाजी के बारे में, तो गेंदबाज काफी शानदार थे पिछले मुकाबले में, लेकिन मेरे को लगता है इंदौर के मैदान को देखते हुए टीम आवेश खान को खिलाएगी इस मुकाबले में। आप तीन स्पिनर को इंदौर में तो खिलाना बिल्कुल भी नहीं चाहोगे। रोहित शर्मा रनआउट हो गए पिछले मुकाबले के अंदर, तो वो भी इंप्रूव करना चाहेंगे। तो ऑल इन ऑल India के पास एक काफी तगड़ी टीम है, लेकिन मुझे लगता है इस मुकाबले में टीम तीन बदलाव करेगी, जहां पे आपको जायसवाल देखने को मिलेंगे, कोहली देखने को मिलेंगे और आवेश खान भी देखने को मिलेंगे। तो India के लिए ओपन कर सकते हैं रोहित शर्मा और जायसवाल, नंबर तीन पे विराट कोहली, नंबर चार पे शिवम दुबे, नंबर पांच पे जितेश शर्मा, नंबर छह पे रिंकू सिंह, नंबर सात पे अक्षर पटेल, फिर वॉशिंगटन सुंदर, आवेश खान, मुकेश कुमार और अर्शदीप सिंह। तो मेरे हिसाब से ये इलेवन होगी India की और वो जरूर से सीरीज को जीतना चाहेंगे। अब मैं आपसे बात करता हूं Aghanistan के बारे में, तो देखो सीधी सी बात है, जो Aghanistan की टीम है ना, उन्होंने पहले मुकाबले में फाइट जरूर से दी थी। जिस तरह उन्होंने आखिरी के दस ओवर के अंदर बल्लेबाजी करी वो काफी कमाल की बात थी और इस मुकाबले के अंदर ये लोग और अच्छा करना चाहेंगे। मुझे समझ नहीं आया कि हजरतुल्लाह ज़ज़ई पिछला मुकाबला मिस क्यों कर गए। मेरे हिसाब से इस मुकाबले में जो ज़ज़ई है ना, आपको ओपन करते हुए दिखाई देंगे, एक बहुत ही डिस्ट्रक्टिव प्लेयर हैं। मोहम्मद नबी ने काफी कमाल की बल्लेबाजी करी थी पिछले मुकाबले के अंदर। फिर एक बार जो जो मोहम्मद नबी है कमाल कर सकते हैं अपनी टीम के लिए। साथ ही में मैं रहमानुल्लाह गुरबाज को भी बड़ी पारी खेलते हुए देखना चाहता हूं एज एन ओपनर। इस पिच पर उनको बल्लेबाजी करने के अंदर काफी ज्यादा मजा आएगा। अजमतुल्लाह उमरज़ई भी काफी शानदार खेले पिछले मुकाबले में, तो ये उनके लिए भी काफी अच्छा मौका है India के खिलाफ अच्छा करने का। बात करता हूं गेंदबाजी के बारे में, तो मुझे लगता है इस मुकाबले में नूर अहमद को मौका मिल सकता है, जो कि एक लेफ्ट आर्म चाइनामैन गेंदबाज हैं। जो India के बल्लेबाज है ना, वो स्ट्रगल करते हैं लेफ्ट आर्म स्पिन के अगेंस्ट, तो मुझे लगता है इस मुकाबले में नूर अहमद जो है वो कैस अहमद की जगह मुकाबला खेलेंगे और रहमत शाह की जगह पे इस मुकाबले में जज़ई को मौका मिल सकता है। तो Aghanistan के लिए ओपन कर सकते हैं हजरतुल्लाह जज़ई और रहमानुल्लाह गुरबाज। नंबर तीन पे इब्राहिम जादरान, नंबर छह पे नजीबुल्लाह जदरान, नंबर पांच के ऊपर आपके मोहम्मद नबी, नंबर छह पे अजमतुल्लाह उमरज़ई, नंबर सात पे करीम जन्नत, फिर नवीन उल हक, फजल फरूकी, मुजीबुर रहमान और नूर अहमद। तो मेरे हिसाब से ये टीम होगी इस मुकाबले में Aghanistan की। आप कमेंट करके बताएं मुकाबला कौन सी टीम जीतेगी। वैसे तो इस मैदान पे जो भी टीम चेस करती है ना उसी को एडवांटेज मिलता है, लेकिन ऑब्वियस सी बात है India का पलड़ा भारी रहेगा इस मुकाबले में। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, लगी तो लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिए चैनल को इस तरह वीडियोस देखने के लिए। मुलाकात होगी आपसे अगली वीडियो में, और याद रखिएगा sports नहीं तो कुछ नहीं।